दोस्तों, मैं faraz malik. सॉरी, थोड़ा सा मुझे कोल्ड हो गया है, जिस वजह से मेरी आवाज़ भी थोड़ी सी बदली हुई नज़र आती होगी और एनर्जी का लेवल भी थोड़ा सा कम है, थोड़ा सा बर्दाश्त कर लेना। हम बात करेंगे आज dry shampoo के बारे में। कई सारे लोगों ने मुझे एक न्यूज़ आर्टिकल भेजा जिसमें लिखा हुआ है कि dry shampoo के इस्तेमाल से कैंसर हो सकता है, और ये बात बड़ी इसलिए बन गई क्योंकि इसमें dove shampoo का नाम आ गया। dove shampoo ऐसा है कि देश के हर नागरिक के घर इसका इस्तेमाल होता ही होगा। बहुत फेमस dove shampoo है। जब ये बात सामने आई तो उसके बाद लोगों में थोड़ा सा घबराहट पैदा हो गई कि आखिर माजरा क्या है। तो आइए इस खबर को ज़रा विस्तार से समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, हम सभी हिंदुस्तानियों ने अपने घर में कभी ना कभी Lifebuoy, Lux, Pears, Surf Excel, Fair and Lovely, इन सारे प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल तो किया ही होगा। क्या आप जानते हैं इन प्रोडक्ट्स को कौन सी कंपनी बनाती है? इन सारी चीज़ों को hindustan Unilever बनाता है, जो पिछले 90 सालों से हमारे देश की सबसे पसंदीदा कंपनी बनी हुई है। एफएमसीजी में सबसे आगे hindustan Unilever है। क्या आप जानते हैं कि hindustan Unilever का मालिक कौन है और ये कहाँ की कंपनी है? hindustan Unilever का मालिक यूनिलीवर नाम का एक शख्स है और ये लंदन की कंपनी है। इसका मुख्यालय लंदन में है। इस कंपनी की शुरुआत सन 1888 में लीवर ब्रदर्स नाम से हुई। पहले ये कंपनी सिर्फ साबुन बनाती थी। अठारह में इस कंपनी ने लाइफ बॉय, पेयर्स, लक्स और बिम जैसे साबुन लॉन्च किए। तो यहाँ से एक नई बात आप लोगों को सुनने को मिली होगी। बिम, लक्स, पेयर्स और लाइफ बॉय जैसे साबुन जो है वो अठारह में सबसे पहले बनाए गए थे इस कंपनी के द्वारा, जो कि लंदन की कंपनी है। इन साबुनों को बनाने के बाद लीवर ब्रदर्स का बिजनेस बहुत ज़्यादा बढ़ने लगा, जिसके बाद 1931 में ये कंपनी भारत में आ जाती है। पहले कई अलग-अलग नामों से इस कंपनी ने शुरुआत की, लेकिन 1933 में hindustan Unilever का निर्माण हुआ। आज भारत के अंदर घर में जो चीज़ें इस्तेमाल होती हैं वो ज़्यादातर चीज़ें hindustan Unilever लिमिटेड कंपनी ही बनाती है। तो ये तो कुछ बेसिक सी इंफॉर्मेशन hindustan Unilever लिमिटेड के बारे में हुई। अब जो मामला सामने आया है वो ये है कि यूनिलीवर ने अमेरिकी बाज़ार से कई सारे dry shampoo वापस मंगा लिए हैं, जिसमें एक सबसे बड़ा नाम dove shampoo का है। इन शैम्पुओं को यूनिलीवर ने अमेरिकी मार्केट से ये कहते हुए वापस मंगा लिया कि इन शैम्पुओं के इस्तेमाल करने से कैंसर का खतरा पैदा हो रहा है। तो 2021 से पहले जो भी dry shampoo अमेरिकी मार्केट में है, यूनिलीवर उनको वापस मंगाता है। यूनिलीवर ने डव समेत कौन-कौन से dry shampoo अमेरिकी मार्केट से वापस मंगा लिए हैं, सारे के नाम आपकी स्क्रीन पर हैं। इस बात की जानकारी अमेरिका के फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन की वेबसाइट पर एक नोटिस में मौजूद है। वेबसाइट पर पोस्ट किए गए नोटिस के अनुसार यूनिलीवर ने 2021 से पहले जो dry shampoo बनाकर दुनिया भर की मार्केट में भेजे थे उनको वो रिकॉल कर रही है, क्योंकि इन शैम्पुओं में कैंसर पैदा करने वाला एक केमिकल पाया गया है, जिसकी वजह से 2021 से पहले बने हुए सभी शैम्पू को यूनिलीवर वापस मंगा रही है। दोस्तों, आप में से कितने सारे लोगों ने dry shampoo का इस्तेमाल किया है? एक तो नॉर्मल शैम्पू होता है जिसको हम बालों में लगाते हैं, गीला करके झाग उठते हैं, उसके बाद हम अपने सर को धो लेते हैं। लेकिन dry shampoo एक अलग तरीके का प्रोडक्ट है। Dry shampoo बिना पानी के आप इस्तेमाल कर सकते हैं और चंद सेकंड में आपके बाल एकदम ऑयल फ्री हो जाएंगे। अगर आपके बालों में तेल वगैरह लगा हुआ है, डस्ट वगैरह है, तो dry shampoo का आप अपने सर पर स्प्रे करें, चंद सेकंड में आपके बाल ऐसे हो जाएंगे जैसे आप अभी धोकर आए हैं शैम्पू से। कैसा होता है ये dry shampoo, इसका इस्तेमाल कैसे किया जाता है, इसको लेकर मैं एक वीडियो अपने व्लॉग चैनल पर बनाऊंगा, आप लोगों को दिखाऊंगा भी कैसा होता है और इसका इस्तेमाल कैसे करते हैं। पूरा वीडियो व्लॉग चैनल पर आएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है व्लॉग चैनल का, आप उसको सब्सक्राइब कर लें, वहां पर वीडियो बहुत जल्द आपको मिल जाएगा। अब बात आती है क्या हमें हिंदुस्तान के अंदर इन शैम्पू का इस्तेमाल करना चाहिए? जो नॉर्मल शैम्पू डब वगैरह हम इस्तेमाल करते हैं, क्या इनके इस्तेमाल से भी कैंसर होता है? देखिए, ऐसा कोई मामला अभी सामने नहीं आया है। और ये जो शैम्पू वापस मंगाए हैं ये dry shampoo है और अमेरिकी मार्केट से लंदन की यूनिलीवर कंपनी ने वापस मंगाए हैं। hindustan Unilever ने इन शैम्पू को नहीं बनाया था। वैसे पिछले डेढ़ साल में कई सारी ऐसी खबरें आई हैं जहां पर बड़े मशहूर प्रोडक्ट जैसे जॉनसन एंड जॉनसन को भी कंपनी ने बंद करने की बात कही थी, क्योंकि उसमें भी कुछ केमिकल ऐसे पाए गए थे। तो कई सारी ऐसी खबरें सामने आई हैं। फिलहाल ये जो खबर है dove shampoo को लेकर, ये हमारे देश की नहीं है बल्कि अमेरिका की है और hindustan Unilever ने नहीं बल्कि लंदन वाली यूनिलीवर कंपनी ने इन प्रोडक्ट को बनाया था। उम्मीद करता हूँ जो बातें मैंने आपको बताई हैं आपको अच्छे से समझ में आई होंगी। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।